हेलो एन वेलकम बैक, सेकेंड सेम बीए बीए सी हिंदी केरला इनुवर्सिटी का जो कुस्टिन पेपर है 2022 उसका एक्ट्विक अनालिसिस देख लेते हैं आज आप लोग ने इसका एक्साम लिखा और डालते हैं एक नजर इनुवर्सिटी कुस्टिन पेपर वर्ब वैसे इसका विस्तरत विशलेशन बाद में किया जाएगा अभी फिलहाल देखते हैं कुस्टिन पेपर कैसा रहा हिंदी निबंद और अन्य गद्धि विदाएं कोस टाइचल में कोस कोड HN1211.1 पार्ट वन कुस्टिन में दस कुस्टिन्स हैं आपको नो चॉइस कुस्टिन नमबर वन आधुनिक हिंदी का जन्मदाता कौन है सकेंड वन कुटच का रचनाकार कौन है धर्ड वन कलम का सिपाही किस विधा की रचना है फोर्थ वन परसाईजी के अनुसार निंदा का उदगम कहां से होता है फिफ्थ कुस्टिन सफेद मेमने किसकी रचना है सिक्स्थ वन सूखे सरोवर का भूगोल किस विधा की रचना है तो डालते हैं एक नजर इसके आंसर्स पर आदुनिक हिंदी का जम्दाता भारतेंदू हरिश्चंद्र जी है और ये आप लोगों को शायद डिफिकल्ट लगाओगा ये कुश्चिन क्योंकि ये टेक्स्ट के एक दम पहले दिया गया है जिस पर अकसर किसी का नजर जाता नहीं भारतेंदू हरिश्चंद्र को आदुनिक हिंदी का जन्म दाता कहा जाता है भी ये हिंदी लिट्रेचर वाले चात्र शायद जानते हूं या फिर जिनोंने पुरे टेक्स्ट को अच्छी तरह से पढ़ा हो उनके लिए आसान लगेगा वरना ये एक डिफिकल्ट कोश्चिन की तरफ जाएगा कोश्ची नमबर टू कुटच का रचनाकार कौन है कुटच हजारी प्रसाद दिवेदी जी की रचना है और देवदारू जिसने लिखा है देवदारू निबंद जिसने लिखा है उनकी ही रचना है कुटच Again, order की रचनाओं पर second question आया है वो भी जिसने order की रचनाओं पर नजर डाला होगा, memorize किया होगा Second question भी केवल उन्हीं के लिए आसान रहा होगा Third question, कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? ये एकदम direct question रहा कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? आप लोग सब जानते हैं फोर्थ question परसाईजी के अंसार निंदा का उदगम कहां से होता है? ये भी एकदम direct question था परसाईजी के अंसार निंदा का उदभव हीनता और कमजोरी से होता है तो ये चैप्टर के अंदर से ही आया है तो इसी direct ही कहा जाएगा अगें फिफ्थ question वन indirect one सफेद मेम ने किस की रचना है? अब देखें सफेद मेम ने किस की रचना है? मनी मधुकर जी की रचना है जिनोंने सूखे सरोवर का भूगोल लिखा अब ये भी जिन बच्चों ने उसे मेमराइज किया होगा केवल उनी के लिए ये आसान दिखेगा सफेद मेम ने किस की रचना है? सिफ्थ question सूखे सरोवर का भूगोल किस विधा की रचना है? अगें अगें डिरेक्ट वन विएंग के साहितेकार हरिशंक परसाई जी की रचना है तिरची रेखाएं अब ये भी सात ओदर्स हैं और सातों की इतनी सारी रचना है यहां दी गई है सभी को मेमराइज करना भी मुश्किल है अब ये बच्चों को परिशानी में डाल दिया होगा ये फर्स्ट पार्ट मुझे तो ऐसी लग रहा है एर्थ कोस्टिन माटी की मुरतें किसकी रचना है माटी की मुरतें रामडिश बेनिपूरी जी की रचना है अगेन ओधर की जो रचना है उसे पूछा गया है और नाइन्थ वन डिरेक्ट है निंदा सबद रसाई ऐसा सूदास जी ने कहा है ये आपको पता है ये भी आसान कोस्टिन ही रहा एक समस्मरनात्म रचना है ओके तो ये बात हुई पार्ट वन की अब चलते हैं पार्ट टू की और आपको केवल आठ प्रश्णों का उतर देना है पचाश शब्दों में इलेवन्थ टू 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 कोस्टिन पार्ट टू है दैट मिन्स सोलर कोस्टिन दिये गए हैं 16 कोस्टिन सा गिवन ये एव टू आंसर ओली 8 तो ये आपको 50% चॉइस है तो इसमें आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई होगी कमलेश्वर के व्यक्तितों के बारे में राजेंद्र यादव जी का विचार व्यक्त कीजी कमलेश्वर के व्यक्तितों के बारे में ही पूरे समस्मरण में मेरा हम्द मेरा दोस में राजिंदर यादव जी ने लिखा है तो वो आप आसानी से लिख पाए होंगे राजिंदर यादव का कमलेशवर से व्यक्तिगत परिचय कब हुआ था पेज 45 में ये व्यक्त किया गया है कि मेरा व्यक्तिगत परिचय कमलेशवर से उन दिनों हुआ जब दुश्यंद मारकंडे और कमलेशवर का त्रशूल त्रवेनी का त्रांस बना हुआ था अब ये थोड़ा difficult type question ही लग रहा है पता नहीं बच्चे कैसे इसे आंसर कर पाएंगे किया होगा भी या नहीं बडोदा राज्य में नौकरी करना अमबेटकर के लिए क्यों आवश्यक हो गया था ये एक आसान question है डायक है क्यूंकि बडोदा नरेश सयाजी राव गायक वाड ने उनकी मदद की थी उनकी पढ़ाई के लिए तो इसी लिए अमबेटकर के लिए वहाँ नौकरी करना एक अच्छी तरह से किया है बिजली की रोश्नी नहीं थी और कबाड भरा हुआ था रात में चमदागडों का देरा बना हुआ था ये सब आप आराम से लिख सकते हैं आपने लिखा होगा कालिदास ने हिमाले और देवदारू की चर्चा किस प्रकार की है अब ये एकदम डिफिकल्ट ही लगेगा क्योंकि देवदारू वो जो ऐसे था इतना क्लिष्ट ऐसे है उसके बीच से इसे ढूण निकालना भी मुश्किल है यहां इसके बारे में कहा गया है कालिदास ने इसी इह माले के उस भाग की जहां से भागीरती की निरजर जर्टे रहते हैं शीतल मंद सुगंध पवन की चर्चा की थी उन्होंने शीतलता को भागीरती के निरजर सीकरों की देन कहा सुगंदी को आसपास के व्रिक्षों के पुश्पों के संपर की बदोलत घोशित किया लेकिन मंदी के लिए मुहु कमपित देवदारू को उत्तरदाई ठहराया देवदारू के बार-बार कमपित होते रहने में एक प्रकार की मस्ती अवश्य है अब ये एकदम डिफिकल्टी रहेगा, मुझे ढून निकालने में भी बहुत मुश्किल हुई अब ये एकदम डिफिकल्टी रहा, देवदारू निबंध में से ये उत्तर ढून निकालना जिनोंने उसके line by line उसका अध्यन किया हो उनके लिए आसान रहेगा वरना ये एकदम difficult रहा देवदारु वनस्पती की मरियादा से वंचित क्यों रहा? अब देखे देवदारु वनस्पती की मरियादा से वंचित क्यों रहा ये आपको पता है ये almost direct question होगा क्यों वनस्पती की मर्यादा से वंचित रहे गया देवदारू क्योंकि इतना बड़ा अनर्थ उसके सामने हो गया और वो आखें खोले उसे देखता रहा निर्विकार होकर तो इसलिए वो वनस्पती की मर्यादा से वंचित हो गया मुझशी प्रेमचन ने कन्यादान क्यों नहीं किया क्योंकि उन्हें इस बात पर विश्वासी नहीं था इन आचारों पर कि कन्याओं का जो जीवित वस्तु है उनका दान किया जा सकता है वो उसके खिलाफ थे वो उसके खिलाफ थे इसलिए उन्हें उन्हें कन्यादान नही किया प्रेमचन के समय में लड़की को पढ़ाना अपने आप में एक रांती क्यों थी क्योंकि प्रेमचन के समय में समाज ऐसा था कि उनकी सोच ऐसी थी कि अगर लड़की पढ़ लेगी तो वो तितली बनकर उड़ने लगेगी घर बार में उसका ध्यान नहीं रहेगा तो इस उसे तांडव कहा जाता है, जो किस प्रकार का वो नाच है, जिसमें न अर्थ होता है, जिसमें कोई भाव भी नहीं, नाचने वाले का कोई उद्देशी नहीं, मतलब नहीं, अर्थ नहीं, तांडव उस प्रकार का नाच होता है, केवल जड़ता के द्वारा आकर्शन को छिन न करके एक मात्र चैतन्य की अन्भूती का उल्लास यही होता है तांडव में धर्मांतरन संबंदी डॉक्टर अम्बेदकर की मान्यताओं पर विचार कीजिए धर्मांतरन संबंदी मान्यता अब यह एक आउट असिल्बस कुछ नहीं कहा जा सकता है क्योंकि डॉक्टर लोगों को पढ़ने के लिए था बड़ोधा का अन्भव उसमें उन्होंने धर्मांत्रन के बारे में कुछ भी नहीं काहा है बड़ोधा आने के बाद उनका जो अनुभव हुआ उनका निजी अनुभव केवल उसके बारे में काहा है धर्मांत्रन अलेंगिल मदम मारना कारिय इचाप्ट्रल एंगों में परायन इल्ला अधने इंट्रोईलुम परायन इल्ला I have not seen anyway अपने जान अधु बाइधवे और अडिशनल इंफोर्मिशन आट नमड़ा वीडियो एले एड़ इदन चेहिदी रुणू अधे हम बुद्ध मद स्वीगरी चून ओल्लादू कारणाम रिलीजन मार याले फ्रीडं किट्टू ओल्लून अधे अधने मन्सिल आई अधन जान इंक्लूड इदी रुणू पर शे टेक्स्ट ले नोकेट अधने लेखक परिच्याए अलेंगिल आधन या होल रचने ले अंगिने धर्मांत्रन ने पची अधे हों नू परे निला सो धर्मांत्रन सम्मांती डॉक्टर अंबेतकर की मानिता उरू जनरल कुस्टनेट वरीच ओचरी क्या है हजारी प्रसाद दिवेदी की रचनाओं का परिचय दीजी अब ये भी डिफिकल्ट है हजारी प्रसादी की रचनाओं का परिचय नाल रचनाओं का परिचय नाल रचनाओं पेर और तरी कैन पर्णिर नू हिंदी साहिती की भूमी का हिंदी साहिती का आदिकाल परिचे देना अंबद वर्स लेर दान निंगा केत्रमात्रम बच्चुम नरेला इवन डैट कुस्चिन इस डिफिकल्ट वन रचनाओं का परिचे देना 22nd question एक साहितेकार के रूप में अमरत्राय का महत्व समझाईये अब ये भी एकदम डिफिकल्ट कुस्चिन है एक साहितेकार के रूप में अमरत्राय का महत्व समझाना है तो अम्रुत्राय का महत्त्व अवर उद्धेशिकी नदु अम्रुत्राय प्रेम्चंदन कथा समराटिंट मगन आयेट्टु अदेहं आउरु जीवनी एड़ियेपोल्टु आउरु जीवनी एड़ित्तु गारेंड जीविदत्तिंद विविधा वशंगल वळरे प्रेम्चंदन के जीवन प्रसंगों को उनके पुत्र द्वारा तटस्तता व इमानदारी के साथ लिपिबत किया गया है अब अधा आयरिक्याम इदेहत्तिंदे वरु नेट्टामायट्टी विरु परयान उद्देशिकिन अधिले अमरत्रायने वयक्तिक्ताको रचनात्मक्तापर हावी नहीं होने दिया तन्ड़ पर्सनल उर्टाच्मेंट अच्चनोड उल्ले आवर अटाच्मेंट जीवनी इले अधु विलिपिडतान अधेहम आगरे जिल्ला वर वालर है इंपार्शला एट वर आटा बायोग्राफी इर्दन वोलान इर्द दियेद पश्याद वर वर वक्ष्या कुट्टिकल का एंगन इर्दी फलिपिकनोवन बुथिमोट आई रिक्यान 22 गुस्चियन अगेन 23 गुस्चियन मनी मधुकर का परिचे दीजिए मनी मधुकर सूखे सरोवर का भूगोल एनन रिपोर्ट ता जिर्दिये विक्ति आन तो उनका परिचे देना है तो इसका मतलब है लेखक परिचे भी आपको काफी मन लगा कर पढ़ना है अधुरु पाढवान इन्नी आड़ता वर्षता कुट्टियलोड एंगिलुम अधु लेखक परिचे देना है धिरानी मा की स्प्रकार की नारी थी अब धिरानी मा सुखे सरूवर धिरानी मा आरान अवरे धापली धिरानी न बरे मिले अवरे विवाहं गल्चोंट वनना आन खरिया बासिल निनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन रस्पेक्ट एरनों इले यादले परयनोंड़। पक्षे रोज्जी थाकुर्ण मर्न शेषम अवरे यल्ला अवरियूं आरानना परयनद। लेकिन उनके मर्ने के बाद वह अपसबुनी बन गई। यल्ला अवरियूं धापली धिरानी डायन आनननुम अवड़ा मोडले प्र चित्रत किया है। भारत के अच्चुतों की स्थिति अंटचेबल्स ने एंधके आना फेसे एंड़ी वेरियूं अधाना अधेहत्ति ने आ बडोधा कानिभवने बेसे ये निंगा केड़दाां बच्चोड लोगल। अब आधिले अंटचेबल्स ने एवड़ अधेहू और संगीत का आपसी सम्बन्द की स्प्रकार बना। गेहु और संगीत का संबंद। पंडिंगिन मैनुलेट चेए वैरनलो उखल और चक्की में आ समेत्थ मानव का प्रत्थम संगीत नीकला अंगन गेहु और संगीत का आपसी संबंद। पता नहीं किसने इस पेड का नाम देवदारू रख दिया था। निश्चही पुराना है कालिदास से भी पुराना महा भारत से भी पुराना कथन की विवेचना कीजिए। अब इस कथन की विवेचना कीजिए। पता नहीं किसने इस पेड का नाम देवदारू रख दिया। ये सब ठीक है लेकिन इसकी विवेचना कैसे करना है इसके बारे में बच्चे क्या कहेंगे ये हमें भी नहीं पता। 28th question मगर देवदारू नाम केवल नाम ही नहीं है। मैंने अपने गाउं के एक महान भूत भगवान ओज़ा को देवदारू की लकडी से भूत भगाते देखा है। भाव समझाई। हाँ इसका भाव आप समझा सकते हैं कि देवदारू केवल नाम नहीं है। उनके गाउं में हजारी प्रसाद दिवेदी जी ने बचपन में एक पंडित को देखा था जो भूत भगाते थे। कैसे भगाते थे, किसकी सहायता से भगाते थे, देवदारू की लकडी हुआ करती थी उनके पास। तो उस लकडी में काफी शक्ती थी, magical power था, तो ये आप समझा सकते हैं। अब ये किसके वाक्य हैं? वासुदेव जी का वाक्य है, वासुदेव कौन है? मुन्शी भवानी प्रसाद जी का बेटा, जिनके साथ प्रेमचन जी की बेटी की शादी करने का निश्चे हुआ था। उन्होंने ये खत लिखा था, और उसकी एक कौपी प्रेमचन जी को भी दशरत राल ने उसकी एक नकल भेजी थी। तो उसमें लिखा था कि खयाल रहे कि जिस घर में मेरी शादी हो, वह घर दिवालिया न किया जाए। मतलब की लड़की वालोंसे इतना अधीक दहेज भी इन्ना मांगा जाए, कि उनके पास फिर कुछ रहे इन्ना, वो एकदम दिवालिया हो जाए। दिवालिया होना मिन्स इल्लाम पापर आवगा, पेन बीट्टिया अरड कैयल निन्न, वल्लर यरिगां डवरे, इड़कानीम पाड इल्ल्ला, अवर आंग पापर आवना पोले, अवरे, करन नमल ये विवाहन चेंदान, तीन पुष्तों का रिष्ता है, उत्ते दो उसंग आशे के सुरूप को समझाने के लिए अगेन आपके टेक्स्ट के स्टार्टिंग में, पेश 13 में वियंगे की परिभाशा दी गई है, और उसी में वियंगे की बातें कही गई है, वियंगे क्या है, वियंगे किस पर कसा जाता है, वियंगे और हास से में क्या अंतर है, अब एकदम व्यक्त है, गेहूं हम खाते हैं, मतलब कि गेहूं का संबन भौतिक जगत से है, हमारे खाने से है, हमारी शारीरिक जरूरतों से है, और गुलाब हमारी सांस्कृतिक जगत का प्रतीक है, गुलाब हम सूंगते हैं, तो गुलाब से, गुलाब किसका प्रतीक है, गुला स्त्रप्त होता है और गेहों से शरीर की पुष्टी होती है अभिमन्यू की आत्महत्या नामक कहानी की पहली चिंगारी राजेंद्र यादव जी को कैसे मिली अब राजेंद्र यादव जी ने कमलेशुर के बारे में कहा था कि मुझे वो अभिमन्यू जादा लगते हैं जैस उसी प्रकार कमलेश्वर भी कई बार लोगों से ठगे गए, अपने दोस्तों से ही ठगे गए, लेकिन फिर भी वो अभिमन्यों की तरह लड़ाई करते हैं, लेकिन फिर भी वो अभिमन्यों की तरह संघर्ष करते हैं, तो वो देखकर उनके दोस्त राजेंद्र यादव जी क को लगा कि अभिमन्यों की तरह है कमलेश्वर और वहीं से अभिमन्यों की आत्महत्या नामक कहानी लिखने की प्रेर्णा उन्हें मिली। थर्टिफोर्थ कुस्टियन हर जूटा और पढ़ा लिखा आदमी कहानीकार नहीं हो सकता वरना आज सारे के सारे प्रयागवासी कवी आलोचक कहानीकार हो गए होते आशे समझाईए ये राजेंद्रयादव जी कह रहे हैं कि देखे कमलेश्वर काफी जूट बोलता है लेकि और जब वो जीवन में जूट बोलते हैं तो सुन्ते रहने कमन करता है लेकिमलेश्वर ने पढ़ा आदमी कहानीकार नहीं हो सकता अलेंगिल एंड नाट गार प्रयागले आलकार एल्लां तल्लना वरना आलकार आण पक्षे अवर आर्ल्या कवी मालोचकूं कहानीकार उन् 35th question गेहु बनाम गुलाब शीर्षक की प्रतीक आत्मक्ता पर विचार कीजी अधु नेरते पार्णे बोला ने गेहु बनाम गुलाब गेहु वर्सस गुलाब गेहु वेनो गुलाब वेनो गेहु नमड़े फिसिकल नीट्स आन नमड़े शारीरी कावशेंगलान भक्षन एपड़ु भक्षनतने पटी चिंदिचोन रिगया, सुगसाविरिंगले पटी चिंदिचोन रिगया, गुलाब हमारी संस्कृती का प्रतीक है, साहित्य का प्रतीक है, संगीत का प्रतीक है, अब आधा आना दिन्डे, पर शीर्षक की प्रतीकात्मक्ता पर प्रकाश डाल ललित निबंद के स्वरूप का परिचे दीजिए ललित निबंद के बारे में अगेन आपके टेक्स्ट के स्वरूप का परिचे दीजिए शब्द का प्रयोग सुन्दर, मनोहर, लावण्यमय और सुहावना आदि के लिए किया जाता है और निबंदकार जब बिना किसी पूर्वयोजना के किसी भी बात को उठा लेता है और दीरे-दीरे बात में बात बन जाती है तो वो लडित निबंद कहलाता है एक साधारन विशय भी लेखक के विक्तितों का अद्भुच परश पाकर एक ललित निबंध में निखर उठता है भाशा का लावणिया और शाहिली की रोचकता ललित निबंधों के मुख्य लक्षन माने जाते हैं और लेखके स्रजनशील व्यक्तित्व की छाब भी पूरे निबंध में लक्षित होती है अदा आन ललित निबंध गद्य के विविद रूपों का परिचे दीती है अदा लेखके स्रजनशील विविद रूप लित निबंध रेखा चित्र जीवनी आत्म कथा कर से क्या मैं गड़े मिला क्या मुझे उसने समेट कर कलेजे से लगा लिया हर्गिस नहीं आशे समझाईए हरिशंक परसाई जी कर नामक एक व्यक्ती के बारे में कहते हैं जो आते ही काफी अभिने करता है मानो हमसे बहुत प्यार करता हो लेकिन आते ही दूसरों की निंदा करने लगता है और पिछले दिन वो बैटकर मेरी भी निंदा कर रहा था तो इसलिए मैं कह से गले नहीं मिला और मैं गले मिला लेकिन मैं अपने मन को अपने शरीर से हटा दिया और केवल मेरा शरीर ही उससे गले मिला क्या मुझे उसने समेट कर कलेजे से लगा लिया हर्गिस नहीं मेरा मन वहाँ था ही नहीं मैं मानसिक रूप से कह से काफी दुराओ पर था इनिका कह इनोडो उरू तालपरियों इल्लाइड़नो करड़ सोभाव इनिके नलोवले अर्या माइड़नो इसलिए मैं कह से मन से गले नहीं मिला सो लास्ट पार्ट किनी दो प्रश्णों के उत्तर धाईसो शब्दों में लिखिए यू है टू राइट एनी टू ऐसे देवदारू की विशेशताओं को समझाईए देवदारू चोईचु ऐसे एट बेटी का विवाह जीवनी पर विचार कीजिए बडोधा कानिभाव पर प्रकाश डालिए निंदा रस्मे अभिव्यक्ति व्यंग्य का परिचे दीजिए सूखे सरोवर का भुगोल रिपोर्ट ताश का परिचे दीजिए गेहु बनाम गुलाब का साराश लिखिए ऐसे पार्ट वास ओके like 3, 4 essay पार्ट वास ओके 6 प्रेश पीस्टिंस प्रेटवर एंनट अधले रंटंड एरदियाम अधि अपन इवग्ववण रंटंड आएंक्षंट वोच्चे अपट्टी विषाल माइट एरदिधाम पार्ट वन कंपार्टीवली इंगले कोड़प्पिच्च गानूने याम प्रदीशिकीनु, निंगले comment box ले इड़ुगा, निंगा केंगेने एरनू exam, part 1, actually 1 mark होल्डीन उल्लू, उर्य गोस्टिन 1 mark आण, अप्प मुनालन निंक बुथ्धिमुट्ट आणंगिल, 3 mark पोवु उल्लू, पक्षे नमड 3 अं of form a question, essay question, निंगले इष्टमपोल छोईस ओल्लूट, निंगले एर्धी घानू प्रदीशिकीनु, so you please comment how your exams were, येङगेन एरंदू, ये तुनेन निंगके स्टुडेंट नननन तेट्ट आणंगेके, फेल एथु, अदु वलरए important आणे, कारणें, टीचर्स नननननने ले़ झाल झाल